तो hysteresis में क्या है, suppose करो, आपके पास एक, कोई भी एक substance है, जिसको आपने magnetize करना है, आपने magnet मालो iron का piece है, लोहे का piece है, आप लोहे के piece को magnet बनाना चाहते हैं, ठीक होगे यहां तक, तो आप उसे किस में रखेंगे, solenoid में, solenoid में रखने का मतलब आप H apply करेंगे, या B apply करें तो आप H apply करेंगे, तो उसका magnetic field बढ़ेगा, ऐसा ही होगा, तो उससे क्या होगा, substance magnetize होना start हो जाएगा, substance में I की value बढ़नी start हो जाएगी, तो जैसे जैसे आप H apply करेंगे, यानि कि आप ज्यादा magnetic field apply करेंगे, substance magnetize होगा, उसकी I की value बढ़नी start हो जाएगी, मैं graph plot करना च suppose यह जो axis है suppose यह जो axis है यह axis कौन सा axis है h का और यह axis कौन सा है i का एक h और एक i ठीक है और मैंने एक लोह का piece लिया specimen लिया और इसको solunanand में रख दिया और मैंने इस तरफ current को pass किया मैंने या current pass किया यहां जानके बोल रहा हूं क्योंकि थोड़ी देर में current opposite भी करूँगा तो जो मैंने यहां current pass किया तो मानलो magnetic field इदर है और जो मैं यहां current pass करूँगा मानलो magnetic field इधर हो जाएगा तो I will change the direction of magnetic field also तो मानलो अभी magnetic field ऐसे है लोह का पीस पढ़ा है लोह के पीस के लखो एटम्स हैं जो आपस में capital M आपस में cancel कर रहे थे पर जैसे ही आपने H को increase करना शुरू किया यह देखो H increase हो रहे है तो आपने field को बढ़ाना शुरू किया तो substance magnetize होना start हुआ, substance की I की value बढ़नी start हो गई तो यह देखा गया कि जैसे-जैसे H बढ़ा, I भी बढ़ा, H बढ़ा, I भी बढ़ा, H बढ़ा, I बढ़ गया तो यह graph plot किया गया कि आप H को बढ़ते जा रहे हो, I की value बढ़ती जा रहे है को doubt इसमें, clear है यहां थक, अब क्या हुआ इसमें, H बढ़ने से I बढ़ा, अब इसके अंदर, मैंने और H अप्लाई किया, पर I ने बढ़ना बंद कर दिया, मैंने और H अप्लाई किया, I ने बढ़ना बंद कर दिया, क्यों? क्योंकि जितना substance ने magnet बढ़ना था, वो बन ग है, उससे जादा वो और magnet बन नी सकता, क्योंकि उसके सारे अटम का डाईपोल मुव्मेंट एक तरफ अलाइन हो चुका इस तरफ, long magnetic will align हो गया, सारा एक तरफ हो गया, clear है आतर? अब substance कहते है कि मैं और magnet भी बन सकता, बस मेरी I की value maximum हो कि काम खता है, अब आप सोच रहे हो हो भी कम, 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 कम होई और हुआ क्या, आपने है को क्या कर दिया? जीरो, I की value जीरो ना होई, क्योंकि एक बार लोह कापी जब मैंगनेट बन जाता है, तो वो दी मैंगनेटाइज करना असानी होता, लाखो करोड़ो अटम है क्योंकि वो तो खुद नेचर उसकी मैंगनेटी ही है, तो जब आप उसको मैंगनेट बना देते हैं, और मैंगनेटीक फिल्ड को अपलाई करना बंद कर देते हैं बाहर से तो और बहुत देर तक रहता है, तो आपने तो फिल्ड एच जीरो कर दिया, पर I की value 0 ना होई, अभी भी लोह मैंगनेट ही है आपका, क्योंकि उसके कुछ domains अभी कुछ atoms हैं वह एक तरफ aligned है clear रहे हैं तक अब आप यह सोच रहे हैं कि यह क्या हो गया यार मुझे लोह ही चाहिए मुझे मेरा लोहा वापस लाके दो तो क्या दरेंगे ऐस तो बनता नी तो आपको क्योंकि सारे जो एंटम्स हैं उनका डाइपोल मुमेंट इस तरफ लाइन हो चुक है आपने जीरो कर दिया तब भी कुछ जब तक वह लाइनमेंट टूटे गी निस तरफ तब तक वह लोहा लोहा नी बनेगा तो आपने क्या किया आपने यह करने के लिए अपना अपने फिल्ड जीरो किया था अभी भी वह उरिएंटेशन ऐसी हुई है आपने अपने उल्टा भी अप्लाई कर दिया बाहर से तो अब वह सारी जो एटम के डाइपोल मोमेंट इस तरफ है उनकी यह लाइनमेंट इदर उनी स्टार्ट हो जाएगी कहने का मतलब अब जब आप रिवर्स एच अप्लाई करोगे तब आई की वेल्यू जाके क्या होगी जीरो तो आपको कुछ एच उल्टा अप्लाई करन पडा इनफंटी डारेक्शन जानि कि थो फिल्ट कूलता घुमाना-पडा बीक इल्टा करना पड़ा फड़ाएच को फ्याना पड़ा थागि I क्या हो जाएग अब लोहा लोहा बनगा आपका उसमें जीरो क्लियर है अब आपने क्जाने बटा फींद पाई अपलाई कर थो हो नहीं सकता, इस से आप इंक्रीज नहीं हो सकता, बस यह लास्ट वेल्यू है, अब आप सोच रहे हो या लोहा उल्टा मैगनेट बन गया, पहले इधर मैगनेट था, अब सारे जो एटम्स है वो इस से लाइन हो गए, तो चलो ऐसा करते हैं, ह को कम करके जीरो कर देते हैं, तो जब आपने एच को जीरो किया, तो सबस्टांस का आए कम हुआ, लेकिन एच जीरो करने पे सबस्टांस अभी भी मैगनेट ही है, वो सेम प्रॉब्लम, अब आप सोच रहे हो कि यार, अब सारे जो एटम्स है वो इधर लाइन हो चुके हैं, जब तक लाइन में टूटे कि निए वो लोहा लोहा बनेगा निए, तोड़ने के लिए क क्या करेंगे, उल्टा मैननिक फिर फिल प्लाइ कर दिया, आपने एच फिर इधर कर दिया, प्रॉंट पर इदर घुमा गया, валम में च. तो जब आपने उल्टी तरफ हैच को अप्लाई किआ, तो आई की वेल्य इधर magnet बनेगा, demagnetize हो जाएगा, इधर magnet बनेगा, demagnet, तो substance, loha magnet बन रहा है, demagnet, magnet, demagnet, magnet, demagnet, इसको बोलते है cycle of magnetization, cycle of magnetization का मतलब, cycle का मतलब की, जैसे magnet, demagnet, magnet, demagnet, तो यह क्या है cycle of magnetization, इस पूरे process में, कौन आगे, कौन पीछे, मैं h को पहले apply करता हूँ, i बाद में increase होता है, मैं h को zero करता हूँ, i zero नहीं होता, मैं h को उल्टा apply करता हूँ, तब जाके i zero होता है, तो इस पूरे process में, i पीछे चल रहा है, और h आगे चल रहा है, तो h की value क्या चल रही है, इसमें आगे चल रही है, clear है यहां तक तो H आगे चल रहा है आए पीछे चल रहा है तो इस process जिसके अंदर इस process जिसके अंदर phenomena of lagging of I पूरे process में कौन लाग कर रहा है आए किसके पीछे लाग कर रहा है H when specimen of magnetic material जैसे loha iron specimen of magnetic material is subjected to cycle of magnetization करो Magnification, magnetization करो, correction, magnetization तो यहां पर लिखो, subjected to cycle of magnetization ठीक है मैं जोड़ी साथ से लिख रहा हूँ, तो फोड़ा राइटिंग ऐसी आएगी point समझ में आ रहा है, cycle of magnetization clear है यहां तक तो इस process को क्या बोलते है हिस्टेरिसिस तो इसके अंदर हो क्या रहा है इसके अंदर इसके अंदर हम क्या कर रहे है substance को magnet बना रहे हैं, d-magnet बना रहे हैं तो इस process को क्या बोलते है, cycle of magnetism बता दिया मैंने हाँ, एक important चीज, बहुत important चीज इसके अंदर, इस graph के अंदर, यह starysis का graph है rule number one, मैंने ध्यान से देखना इस rule को मैंने i को maximum, यहां पर i की value मैंने h को 0 किया था यहां पर इस point पर h की value क्या थी, 0 h को 0 करके अभी भी i की कुछ value इसमें पड़ी हुई थी यह point समझ में आ रहे है, मैंने इसमें h को 0 किया फिर भी इसमें आये pending था, इसको बोलते हैं बचा हुआ magnetism, क्यों हो बई, क्योंकि h को 0 कर दिया या फिर भी magnetism, बच गया लोहे कि अंदर, बचे हुए magnetism का दूसरा नाम है residual magnetism, तो residual magnetism वह i की value है जो बच जाती है, जब h की value क्यों हो जाती है, 0 और इसका दूसरा नाम है residual magnetism या retentivity, इसका दूसरा नाम है retentivity तो retentivity या फिर residual magnetism किसे बोलते हैं, वो i की value, जब h की value क्या है, 0 तो retentivity वो i की बचीवी value, जब h की value क्या है, 0 को doubt इसमें, point समझ में आ रहे हैं यहां तक, अच्छा, अब यह बताओ इसमें, इसमें यह बताओ कि अगर suppose करो, ध्यान से देखना, यहां पर यह h की value है, यह वो h की value है जब i की value क्या हो गई थी, इसमें, 0 यह वो h की value मैंने apply की, यानि की ultramagnetic field apply किया था, ultradirection में field apply किया h, ताकि मेरा i क्या हो जाए, 0 इस h की value जो मैंने apply की, चाह इधर की, चाह इधर की, इसको पोलते हैं, coercivity, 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 coercivity वो h की value है, जब i 0 है, retentivity वो i की value है, जब h 0 है, को doubt इसमें, point समझ में आ रहे हैं यहां तक, ठीक है, मैं फिर repeat करता हूँ, यह term को आपको यादी करना पड़ेगा, क्योंकि य obviously, यह term use करूँगा, मैं, retentivity वो i की value, जब h 0, coercivity वो applied h की value, ताकि i क्या हो जाए, 0, को doubt इसमें, point समझ में आ रहे हैं यहां तक, clear है, ठीक है, आगे, देखो, आगे इसमें, एक ना बड़ा important, इसमें, fact है, जो आपको सीखने है, वो यह, कि, जितना जादा, यह area बड़ा होगा, hysteresis का, तो जिसका वो area shaded, जादा बनता है, उसका energy loss भी जादा होता है, क्यों होता है energy loss पत है, देखो, आप कितनी, उस iron के साथ कर क्या रहे हो, या उस specimen क्या रहे हो, आप पहले इसको instruction देते हो, पि सारे लखो atom इधर हो जाओ, फिर instruction ने, इधर ने इधर चले जाओ, इधर ने इधर चले जाओ, तो जैसे वो घूमता घूमता इधर होता है, जब आप उसको magnet, demagnet, magnet, demagnet बनाओगे, अपने भी गरम हो जाएगा. तो ये heat loss है. जितना बड़ा एरिया होगा इसमें, heat loss उतना ही जादा होगा. एरिया छोटा होगा, heat loss कम होगा. जैसे, experiment किया गया, soft iron और steel पे. तो soft iron और steel में एरिया किसका कम है? soft iron का. तो जब आप इसे magnet, demagnet, magnet, demagnet बनाओगे, तो गरम कौन कम होगा? soft iron, soft iron energy loss कम होगा. और steel का जादा होगा. अब देखो कितना बड़ी आतरीक है? आप मशीन बना दो, पता है उसमें magnet यूज हो नहीं है और magnetism का cycle चलेगा ही चलेगा. वो करने से पहले, आप experiment कर लो lab में, तो lab में sample पे experiment कर लो, जो जादा hysteresis का graph जादा बड़ा बना रहे है, वो मत use करो, क्योंकि इसमें heat loss जाद है. तो application समय आ रही है कि हम क्या use करेंगे इसमें? अब इसके अंदर एक और चीज़ देखो. अब जो question में बता रहा हूँ, बहुत probability है, इसमें से कोई ना question मिलेगा आपको. hysteresis में तो मुझे पता नहीं, पर अब ये पकता आएगा. पहले तो ये याद कर लो, soft iron और steel का hysteresis कैसा होता है? ठीक है, बनाना ना सकता है. फिर वो ये पूछेगा पहला पर्मानेंट मेंगनेट बनाने के लिए कौन सा माटीरियल यूज करेंगे? soft iron या steel? soft iron, ऐसा क्यों? क्योंकि इसका मेंगनेटिजम जाद है. ये रीजन है, गलत है. soft iron नहीं यूज करते, steel करते हैं. अब ऐसा क्यों? देखो, सुनने में पहली बार soft iron ही लगता है. reason, क्योंकि जब मैंने h को 0 किया, इसमें मैंगनेटिजम बचा हुआ जादा था. और इसमें कम था. तो मुझे भी लगा, क्योंकि इसमें मैंगनेटिजम जाद है, तो फिर permanent magnet का मतलब ये नहीं है कि जादा चाहिए. पर्मानेट मैंगनेट का मतलब बहुत जादा देर के लिए मैंगनेट रहे. देर के लिए वैल्यू नहीं, वैल्यू कम जादा कोई चकर नहीं, काफी समय के लिए मैंगनेट रहे. अब इसकी एक समस्य है, जवाब h को 0 करते हो no doubt, इसमें मैंगनेटिजम h apply करने से इसके i को 0 करने है, तो कितनी कम value चाहिए इसको, बहुत कम value चाहिए फटा फट d-magnet हो जाएगा. लेकिन इसको d-magnet करने के लिए आपको बहुत जादा उल्टा h apply करना पड़ेगा, reverse field बहुत जादा अपलाई करना इसलिए हम steel यूज़ करते हैं क्योंकि steel के अंदर हमें जो h की value reverse जो apply करनी पड़ती है, वो जादा apply करनी पड़ती है, ताकि वो d-magnet बने. तो क्या ये point clear है यहां तक? ठीक है, important है. दूसरा question आएगा, electro magnets बनाने के लिए क्या use करेंगे? Electro magnet soft iron की steel Electro magnet क्या होती है? बिजली से चलने वाली magnet जैसे bell या कहीं भी use होती है अब problem क्या है? हर वक bell बज़ती रहेगी, या electro magnet हर वर use होता रहेगा, तो आप उसको on कर रहे हो, कभी off कर रहे हो, कभी on कभी off, तो ऐसा material use करें, जो heat loss कम show करें क्योंकि उसमें गरम हो ही जाने है bells खराब हो जाती है, पुराने जमाने की घंटी बज़ती थी, बहुत पहले जो आप तो electronic bells है, electronic circuits हैं, पहले तन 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 बज़ती थी तो उसका principle क्या था? वो electro magnet था वो hammer रखते थे, kattori रखते थे अधिक वो बहुत प्रणेज़वानी की बात कर रहा हूं है, जो आपने सुना होगा, तो वो पहली bell जो थी, तो उसका थी, तो उसका magnet बन जाता था, hammer उसको hit करता था, तो magnet बना, भी दी magnet कर दिया, magnet बना, d-magnet, तो तन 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 बचता है, तो magnet बना दो चिपक जाता था, d-magnet तो वहड जाता था, तो वो bell बनी स्टार्ट हो जाती थी, तो यह principle था, और वो सड़ती बहुत चलती थी, क्यों? गर्म हो जाती थी, क्योंकि साथ दिन में उस बैली पर जाते रहोगे, तो अपर तो सड़ी जाएगी दो-चार दिन में, क्यों? क्योंकि heating effect है, तो material ऐसी bells में या ऐसी जगा पर क्या use करेंगे, जिसका heat loss कम हो, और वो कौन है? soft diagram, clear है यहां तक? तीसरा जो इसकी application है, वो है transformer के course, transformer के course होते कैं हैं, देखो जो transformer है, जो transformer है, वो क्या है? transformer कुछ ऐसा यह transformer है transformer हम अगले chapter में करने वाले हैं होता कि है transformer के यहां wires है जो हमारे गली में लगा होता है transformer यह wires है यह wires है फिर ऐसे ही यहां पर भी wires है ठीक है तो हमारे घरों तक ऐसे बिजली आती है transformer के थुरू ट्रांस्वर्मर का मैं वैसे जो है इसका अप्लिकेशन नेक्स चैप्टर में आने वाली है सिंपल चीज बता देता हूँ ट्रांस्वर्मर वोल्टेज को आप कर देता है यह बड़ा स्टेपलाइजर है अगर मालो आपकी वोल्टेज दो वोल्ट रह गई क्योंकि जो ट्रांस्विशन जो ट्रेवल करती है ना बहुत डिस्टेंस डाम बहुत दूर है डाम से विजली आनी है को मजाग थोडी नहीं तो कई किलोमेटर तक ट्रेवल करके आएगी तो ट्रांस्वोमर्ड और अगर फिर भी कम हैं हम फिर भी दर के हमाने क्या लगा ता लगता है हम कम इसको तो लगा लें ट्रांस्टा ट्रास्वोमर है तो यह भी voltage को step up and step down करता है 20-25 volts और आम से करी देता है तो point समय में आया transformer या जो भी इसके उपर तुमने काम नहीं करना असली बात यह है कि जो transformer काम करते है बैटरी के उपर काम नहीं करता है यह AC alternating currents पे काम करता है continuously change होती है कैसे change होती है जैसे हमारे घरों में 4 ampere current आ रहे है तो wire में 4 ampere current कैसे जाएगा ध्यान से देखना current आ रहे है 0, 1, 2, 3, 4, 3, 2, 1, 0 0 से 4 ampere 4 ampere से 0 ampere करतेगा wire में current constant नहीं है wire में current ऐसे है 0, 1, 2, 3, 4, 3, 2, 1, 0 direction change 0, 1, 2, 3, 4, 3, 2, 1, 0 0, okay direction change 0, 1, 2, 3, 4, 3, 2, 1, 0 और एक second 50 बार हो गया 50 बार हो जाता है जो मैं आपको process 2 मिनट में समझा रहा हूं तो ये एक second में 50 बार ऐसा हो गया इतनी बार current अपनी direction change कर चुक है और value भी चेंज कर चुक है ये इतना fast है हमारे गरों में ऐसे विजिली आती है कभी ऐसे, कभी ऐसे, कभी ऐसे, कभी ऐसे ठीक ये alternating currents है अब बात वो नहीं alternating बात ये है कि इसमें current continuously wire में क्या और है change जादा कम, जादा कम direction भी change कर रहे है तो सोचो इन wire में magnetic field generate होगा 0 से जादा, जादा से कम फिर direction will change क्योंकि current carrying wire क्या generate करती है magnetic field, तो magnetic field current के साफ से चलेगा, current जादा है तो भी जादा है, current कम है, भी कम है current action change करेगा, भी direction change करेगा अब problem किसकी है problem ये लोहे की अंदर जो पड़ा हुए आप इसको देखी नहीं लोहा कहां पर करें लोहे के उपर काम है हमारा काम इस चैप्टर में इसके उपर है ये लोहे का पीस बड़ा परिशान है क्यों परिशान है? कि ये कमाल है यार मेरे अंदर करोड़ो एटम उनकी सोचो आप continuously magnetic field बढ़ा रहे हो कम कर रहे हो, direction change कर रहे हो मेरे करोडो एंटम क्या हाल हो रहे है कभी हो इधर जा रहे हैं आपके इसाब से कभी सिरज़ जा रहे हैं कभी इदर जा रहै और बिली तो जाती है बहुत कम जाती है सला ही चलते जारे तो सोचो हर वक्त zostaio distributi गॉए म Schon वेयर । कभी सिट कर रहे हैं कभी ये लोहे का पीस में क्या हो रहा है मेगनेटिक फिल्ड कभी इदर कभी इदर यानि कि आप क्या कर रहे है worst cycle of magnetization तो आप मैणनेटिक be結果 कभी इदर कभी इदर यानि कि लोहे के पीस को कभी मैंगेट बनारे हो कभी दिमेंगेट घशिप है तो कभी मैझनट इजा कभी जी लो किदर मन रहे है चबिसी और हर बंता गायेगा तो हम कौसा मटी यूज करेंगे जो कर Went कम हो और गरम कम का मतलब जिसका हिस्टार्स आरओ स्ट कम हो किसको इसख का सॉफ्ट और और इसमें क्या loss होगा, hysteresis loss, heat loss को क्या बोलते हैं, hysteresis loss, ताकि hysteresis loss कम से कम हो, यह इसका reason है,